वल्कम तु जोई प्रपटी गाइड अज आम लोग इस वीडियो में M3M गृप का बुटेक फ्लोर्स के बारे में डिटेल्स में जानेंगे इसका कॉस्टिंग कितना आता है आसपास का लोकेशन का एडवनडेज इस क्या है करेक्टिविटी क्या सा है फ्यूचर में ROI कि सबसे आ सकता है तो बहुत सारे सवाल जो एक इन्वेस्टर या इंडियोसर के मन में होता है उस सारे सवालों के जवाब देने का मैं कोशिश करूँगा साथ-साथ इसका नेगेडिव पॉइंट्स भी क्या है मैं आइडिया देता हूँ सकता है आसपास का लोकेशन और कनेक्टिविटी वाइस कैसा है आपको मेरे सबसे लिए एक मिनट कंदर पता चल जाएगा इस इस योर नाशनल हाइवे 8 जो दल्ली से जाइपूर होके मुंबाई तक जा रहा है भी और यह जो राइट हंड साइड पे द्वार का एक्स्प्रेस भी यह नाशनल पेरिफिरल रोड जिसको कहते है एंपिया आज के दिन में यह नाशनल हाइवे 248 बीवी नाम पे यह घुसित हो चुका है प्लस अपका लेफ्ट हंड साइड पे जो साओधन पेरिफिरल रोड है यह साओधन पेरिफिरल रोड सीधा गॉल्प कोर्स एक्स्टेंशन रोड होके गॉल्प आरे तक कनेक्ट होता है तो और इस तरफ से यह जो राजीब चौक है राजीब चौक से यह सीधा रोड करेंगे सबसे पहला वाला सेक्टर जो राइट हंड साइड पे आता है 83, 84, 88 इसके बाद यह जो पूरा चंक अब देख रहे है 83, 82, 85, 84 इसमें मेजर पोर्शन आपका वार्टिका के पास है और मॉस्ट 700 एकर का वार्टिका आइक्स का टाउंशिफ है इस लोकेशन पे इसक सेक्टर 89, 88 के लगा हुआ सेक्टर है अब जाने के दो कहीं सरे रस्ता है किसी भी रोट से जा सकते हैं प्लस अगर आपको गॉल्प कोर्स एक्स्टेंशन वाला रोट जाना है तो सावधन पेर रोट पकड़के आप सीधा गॉल्प कोर्स एक्स्टेंशन होके आप फरिदा इस और आपका इक्स्टेंशन भी ब्लस आपका गॉल्प कॉर्स एक्स्टेंशन थीन प्लस आपको नेक्टीविटी आगया प्लस यह जो आप未ज्व ब्लस के सार्य कोरिदोर स たशय है का मानसेर्श के सारे σεक्टर से प्लस आपका जो मानसेर्ट करते Hub करते हैं और्ल Κॉます करते हैं उस सारे लोग के लिए 89 सेक्टर बहुत आसानी से पहुंचने का एक जरिया है यह करेक्ट यह रोड आपका प्लस यह ओल्ड गुड़गाउं जो है जो पटोधी रोड सबसे फेमस रोड माने आते इस लोकेशन में सभी मेरे सबसे ओल्ड गुड़गाउं के सब्सक् अब सबसे इंपोर्टेंट बात क्या है इस लोकेशन इपड़ अगर आप बुड़गाउं के मास्टर प्लान देखे बुड़गाउं के मास्टर प्लान में 88 सेक्टर प्योर कमर्शियल डेडिकेट इस जगह में कोई रेसिदेंशल नहीं आ सकता सारे के सारे कमर्शियल प्लान के रखा हुआ है तो फ्योचर में जब यह सारे सेक्टर डेवलप हो जाएगा या जो कमर्शियल सेक्टर या कमर्शियल बिल्डिंग्स आने हैं काफियत तक अभी इसका डेवलप्मेंट सुरू हो रहा है तो अगले चार-पांस साल या साथ साल के अंदरी जब पू अब कनेक्टिविटी वाइस देखे तो अगर आप अगर आप आ रहे हैं ओल्ड गुर्गाउं से तो अपको लेफ्ट लेके यह जो शेडिंग तोर पर दिख रहा है यह दिस इस यूर लोकेशन जो गोल्ड रस प्लस जो एम्त्रियम का फ्लोट्स आयो है ड्रीम होम्स नाम अब थोड़ डेवलापर के वारे में बता दूँ डेवलापर के वारे में जो गुर्गाउं में रहते हैं वो तो अच्छी तरह से उनको पता होगा गुर्गाउं में जो सौधन प्रेट्फर रोड गॉल्प कोर्स एक्स्टेंशन और दौर का एक्स्प्रिस हुए इस जग जान पर सेग्मेंट में आता है जैसे गॉल्पे स्टेट गॉल्पे स्टेट के नदर चार से पांच प्रोजेक्ट रेसेड़नेंशल कॉम्प्लेक्स है सुवस्ति वान एकर के लेंड पैछ है इस लेंड पैच में जो यह टिकर साई शुरूवत होता है ऑलमस्ट दो करोर स तो एक बहुत ही प्रीमियम सेग्मेंट पे यह पहले काम कर चुके हैं, सेक्टर 107 में M3M हुटसायर अल्रेडे डिलिवर्ड है, जब द्वार का एक्स्प्रेस हुए, बन रहा था उस ताइम पे जो टाइम उन्होंने कमिट के था, उसी टाइम पे उन्होंने डिलिवर कर दि पे जो प्रॉपर्टी में डिल्स हुए है, वो सरफ M3M नंबर वन है आज तक, ठीक है, यह इवन डिल अप को भी पिछे छोड़ दिया इस लोकेशन में, आप इनलों का खास कहा है, लीडिंग ना इंडस्ट्री से लिए क्योंकि इंपक्टफुल प्रोजेक्ट लाँच ज सबसे ज़्यादा चलेगा, आज के दिन में जैसे आप मान लिजे और टाइम की साबसे बदलते रहते हैं, बदलते ही टाम सब प्रोजेक्ट को उसे लेवेल पर लाँच करते हैं, 2014 के आसपास जब आहोती अल्ट्रा लगजरी सेग्बेंट लोग प्रेफर कर रहे थे और ल चा रहे हैं, बट इस टैम पे हाथ में बहुत ज़्यादा लिक्यूरेटी नहीं है, बट एक घर हो जहां पे घर से एक ऑफिस का काम कर सकें, या अगर ऑफिस अपना खुद का भी ऑफिस है, तो वीक देज में या ऑफिस आने के बाद जरूर पड़े तो अपना टाइम उस परूर तक है, तो you can understand the kind of presence it has in गुडगाउं, ठीक है, तो आप अगर गुडगाउं में कभी भी आएं तो इस सारे के डेलिवर्ट प्रोजेक्ट भी आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं, अब इसमें ये क्यूं कह रहे हैं, अपर सक्सेस्पूल लिविंग इन लंडन, सिंकपू बहुत ज्यादा है, ये introducing code name, gold rush, जो boutique floors है, gold rush के इत्रू से ये अपना launch कर रहे है, ठीक है, ये आपका ground floor है, ground floor पर आपका car parking होंगे, जो आपका still car parking, then अपर ground floor या इसको आपका ground floor बोलेंगे, just a second, this is your ground floor, this is first floor, second floor, third floor, and then terrace, and ये जो plots जुड़े होएं, इस जगाम आपका ल lift है, तो lift भी है, आपका stairs भी है, और जो lower ground floor है, lower ground floor है, आपका office space है, 200 square feet का lower ground floor to office, and terrace पे भी आपको office मिलेंगे, 3.5 BH के, मतलब almost 3.5, almost इसको 4 BH के तरह भी आप use कर सकते हैं, तो एक बहुत सुनेरा option से, investment and induce के लिए, अब इसका demand क्यों आया, एक तो पहला है, क्या जो high-rise है, high-rise का बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आता, क्योंकि एक तो congestion होता है, दूसरा, high-rise से बहुत सारे लोगों को डर भी होता है, वो जो aged होते हों तो बिलकुल पसंद नहीं करते हैं, हमेशा चाते हैं, यार पांचा फ्लोर, चौथा फ्लोर उसके नीचे नीचे प्लस न्यू कंस्ट्रक्शन होंगे इस लोकेशन पे, तो कंस्ट्रक्शन पे भी बहुत बहुत बहतर ऑप्शन होगा ये, ये इसमें प्राइवेसी अफे प्राइवेसी अफे लो राइस, परसुनलाइस्ट जोन से ये, डेडिकेटेड वरकिंग एरिया है इस जगा में, क जो देफन और चार्म अफे हाइरास अपार्ट्बेंट इन लो राइस अपार्ट्बेंट तो अन अफेरडबल प्राइस विद ये पूरा कॉंसेट इस टोटल प्रोजेक्ट का, ये एक लोकेशन जो मेरे सबसे बहुत सरी लोग जो मैप के थोरो से समझने कोशिस किया, तो सबसे बहुत सरी लोग काम करते हैं, जो डेडिकेटेड इंडस्ट्रियल एरिया है, नन पल्यूटिंग ये आइम्टी बानेश सरे है, और उनके थ्रू से भी एकदम डारेक्ट करनेक्टेड है, ठीक है, आपको ये एरपोंट पहुचना आपको बीस से पच्चिस मेरे तो एक बहुत अमीजिंग लोकेशन में ये प्रोजेक्ट है, ये इनका मास्टर प्लान है, आप कनेक्टिविटे देखेंगे, इस तरव 75 मीटर रोड, इस तरव का 60 मीटर रोड, गुडगाओं का खास क्या है, दोनों सेक्टर के बीच में जो रोड होगा, वो 60 मीटर होता, तो गुडगाओं के ये खास है, जो कभी आपका जो कंजेसन है, उन चीजों को ठीक करने के लिए प्लान किया गया था, 2021 के मास्टर प्लान में, देन उसको 2022 में ट्रांसफर किया गया, ये आपका चीज जो मैंने आपको थोड़ा बताया था, थोड़ी दिर पहले, ऐ इस तरफ से बैलकरी होंगे, उस तरफ से भी बैलकरी होंगे, ये थोड़ी दिर पहले मैंने आपको जिकर कर दिया, ये आपका क्लाइबरेटिव स्टूडियो, लाइबरी, होम आफेस, तो सारे चीज जो एक वर्क फॉर्म होम के लिए चाहिए होता है, या एक बहुत पीस में रहेगा, अब कमिंग तो दा क्लब, ये ऐसे ही लोक पका क्लब हॉस का दिखने को मिलेगा, बिसिकली जागर आप एम्थ्रियम गूर्प का पहले उठाएंगे, एम्थ्रियम गॉल्फ एस्टिट हो मर्लिन हो, जैसे उन्होंने पहले पिक्चर में प्रेजन किया, वैसी उपने डिलिवर किया हुआ, तो आपको अंदज आ जागा है, जो आप, यू माक माई वर्ड, जो क्लब हॉस काज के दिन में, पिक्चर आपको दिख रहा है, वैसी एम्थ्रियम डिलिवर करता है, पहले डिलिवर किया हुआ है, बहुत ही प्रीम लेग बेग बेग क्लब यह आपका क्लब हॉस, स्विमिंग पूल, इंडोर हिटेट, इस इवर इंडोर हिटेट स्विमिंग पूल, जिमने जियम, ठीक है, यह ऐसे लेट है, माई स्पेस नाम वे जहां पे आपका नीचे, ओफिस स्पेस बगरा, जिम बगरा, इस तरह आपका रहेगा, बहुत सरी तो ऑफिस के जगह जिम भी बना सकते हैं, कुछ भी अपनी साब से बना सकते हैं, गर जो परसनलिस करना चाता है, तो, इस इस इवर ग्राउन फ्लोर पे इस तिल पार्किंग है, टिपिकल फ्लोर से आप तीन बेडरूम है, प्लस अलग से और एक बेडरूम है, दोनों अब खास बत में आता हूं, इस इस इवर बहुत सरे लोग गौर नहीं करेंगे, गुडगाओं अगर ध्यान देंगे, 3.5bh के इस लेयाउट में लाना बहुत ही मुश्किल है, जरेलिए अगर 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 यह हाई राइस होता तो इसमें लोडिंग जादा होते हैं, इसमे अगर आप लोडिंग भी 15% भी घड़ा देंगे, तो आज के दिन में कॉस्टिंग में कॉस्टिंग के टाइम पर आउंगा, तो समझ में आ जाएगा, अल्मोस्ट आपको 4000 पर स्क्वेर फीट में प्रापरटी मिल रहा है, ठीक है, यह टिबिकल प्लान्स मेरे सब से आपको समझ में आ चुका होगा, और अगर इसका PDF चाहिए तो मुझे WhatsApp पर दिवे नंबर पर WhatsApp करियेगा, I'll send it to you, यह कुछ facilities है, security है, Wi-Fi community है, dedicated intercom facilities है, बर्गलर alarm system है, यह नए concept add किया गया अभी, ठीक है, अब इसका payment plan में आता हूँ, payment plan 1585, 1585 में सब 10% आपको अभी देना है, जो तीन लाग के करीब आपका payment अभी initial time पे जाएगा, then आपका जो bank का papers आपको जमा करना पड़ेगा, 85% लोन हो जाएगा, यह 80% तक लोन आएगा, जो भी आपका depend करता है, उसके यह में developer वर देंगे, अगर आप self-run करना चाहते हैं, तो 25% आप अपने तरब से देजिए, 25% क आपका खतम, अब इसके ओपर थोड़ा सा में आपको time देना चाहता हूँ, मेरे सबसे बहुत सारे लोग का interest इसी में होगा, जो seriously देखना चाहरे है, 1423 square feet का जो costing आता है 6950 rupees per square feet as of now, ठीक है, बड़ इसमें धेर सारे discount से 500 rupees का inaugural है, जो scheme benefit देता है 211 rupees का है, क्योंकि जितना payment आप करते हैं, उससे दुगना होगा count होता है as a booking amount, ठीक है, तो effective BSP आता है अपका 88,000, 78,000, प्लस जो rental benefit है, rental benefit आप call करिये हैं, मैं आपको बताऊंगा, rental benefit के थूरू से भी आपको almost 3,60,000 rupees return आता है, तो actual effective BSP 85,000 लग आता है, अब इसको calculate करे 1423 square feet जो मैंने थोड़े दरी प अपार्टमेंट में 1700 square feet, 1423 square feet layout आप compare कर लिजेगा, अल्मोस बरावर हुआ, ठीक है न, 3.5 BHK में तो noid extension में आपका अपार्टमेंट नहीं आता, मेरी सबसे आपको सारे idea आचुका होगा, और अगर कोई भी आपको doubts हो, तो आप DOA number पर call करें, thank you,